जैस्री रादे दूस्तो केपी कीवानी चैनल में आपका स्वागत है मातारानी का आशिरवात पाने हे तू कमेंट में जै मातारी अवस्य लिखे वही अगर आप महाकाल के भक्त हैं तो कमेंट में हरहर महादेव अवस्य लिखे यकीन जानिए मातारानी संग महादेव की आप पर और आपके पूरे परिवार पर अवसी वरसेंगी और आप स्वापरिवार स्वास्त एवं सुखी रहेंगे। दोस्तों आज के वीडियो में आपको नवगरह के रासी परिवर्तन की आधार पर यह जानकारे देने जा रहा हूं कि 8 जुलाई तर जिन जात्कों के विवाह के योग हैं, जिन जात्कों के सगाई के योग हैं, जिन जात्कों के रिष्टे तै होने की योग हैं, उनके बारे म बताऊंगा उससे पहले मैं आपको केपी कीवानी की सेवाओं के बारे मता देता हूं तो जैसा कि आपको पूरुव से ग्यात है केपी कीवानी एक ऐसा चैनल है जिस पर केवल और केवल विवा सम्मंद की जानकारी दी जाती है जो नए सब्सक्राइबर हैं जो नए व्यूव उन्हें मैं बता दू कि अब आप केपी कीवानी से अपनी साधी की कुंडली भी बनवा सकते हैं या दिखवा सकते हैं इसमें आपको साधी से सम्मधित सभी प्रकार की जानकारी मिल जाएगी कि आपकी साधी कब होगी, कहा होगी, कैसे होगी, किस से होगी, किस दिसा में होग किस रासी से करणी चाहिए, जीवन साथी का रंग, रोप, स्वरोप, सभाव और उनका करियर कैसा होगा, आपका करियर कैसा होगा, सस्रार में घर दुआर कैसे होगे, पती कितना पढ़ा लिखा होगा, पती कितनी पढ़ी लिखी होगी, यह सभी जानकारी जो है आप KP की वान से जूढने के लिए आप 8521835670 इस नंबर पर आप मुझी वाट्सअप कर सकते हैं, फोन कॉल कर सकते हैं, अथवा मैसेज कर सकते हैं, अगर नंबर जल्दवागी में निकल गया है, तो मैं आपको नंबर एक बार और बुहरा देता हूँ, 8521835670 आप description box में भी आराम से नंबर नोट कर सकते हैं, ऐसे जा तक इनकी साधी तै हो चुगिया तै होने वाली है, वे अपनी कुंडी मिलान अवस्य करा ले, इसने विवाह उपरांद वेवाहिक जीवन की जानकारी प्राप्त हो जाती है, नारी दोस, भकुट दोस और मांगलिक बली होने पर साधी के उपरांद वेवाहिक जीवन में परसानी आती है, तो आप अपने नजधी के किसी प्रकान पंडित्वा जूति से संपर कर सकते हैं, अनथा केपी कीवानी पर आपका स्वाधत है, वहीं आप अपने बच्चे की कुंडली बनवा सकते हैं, उसका नाम करण करा सकते हैं, सगाय मुहर्त, विवाह मुहर्त, उपनयांत थी, संपत्ति क्रहते थी, वाहन क्रहते थी, क्रिप्रिवेस्त थी, सभी तरह की जानकारी जो है आप केपी कीवानी से उचे सुल पर प्र को लेकर रासी को लेकर तारा सूर्य भ्रह्मन आजी सभी जानकारी का ज्ञान अवसी रखे लड़के या लड़की का विवाह कराते हैं तो विवाहिक जिवनों का पैतर और खुस्नमा बीटता है तो सुभ दिन कौन सा होता है तो जोतिशो की माने तो सोमबार बुधवार तिति भूल कर भी विवाह निश्चित तै ना करें सुभ दितियां कौन सी है आई अब सुभ दितियां जान ले तो दूतिया तिरतिया पंचमी सप्टमी एकादसी और त्रियोदसी का दिन सुभ माना जाता है या त्रियोदसी की तितिति सुभ होती है सुभ महर्त अभिजा में ऐसा कहा गया है कि गुरू और सुक्र का उदय रहने के पस्चाथ ही विवा की योग बनते हैं और उदय रहने पर ही विवा करनी चाहिए। कौन सा होता है तो बाबा, करणी, कौलब, टैतला, गारो, वनिजाकरण, आली, सुबकरण हैं। सुब योग कौन होते हैं तो प्रितिय योग, स्वभागी योग, हर्शन योग ये सारे सुब योग माने जाते हैं। एक कन्या का विवाई कृत समाप्थूनी के पस्चात, द्वालवेद और अचारिवेद के जरिये दो कन्या का विवा हो सकता है। एक समय में दो सुबकरम करना उत्तब नहीं माना जाता है। उसमें भी कन्या के विवाह के अनंतर पुत्र का विवा हो सकता है। किन्तु पुत्र विवाह के अनंतर पुत्री का विवाह छे महिने तक नहीं करनी चाहिए। सास्त में पुत्र विवाह के अनंतर, पुत्री के विवाह की जो तिथी या अनुमानित समय है, वो 6 महिने तक दिया गया है, इसका अबसी ख्याल रखे, एक वर्स में सहोदर भाई अथवा बहनों का विवाह सुभ नहीं माना जाता है, यानि अगर जुड़वा भाई बहन है तो एक ही वर्स में उनकी विवाह बिल्कूल ना करे, वर्स भी अवस्य से ध्यान रखे, समान गोत्र और समान प्रवरवाली करना के साथ विवाह नहीं करना चाहिए, विवाह के पस्चात एक वर्स तक पेंड़दान, मिर्कतास्तनान, तिलतरपन, तिर्च यात्रा, प्रेतानुमन आदी नहीं करना चाहिए, विवाह में छीक दोस भी नहीं लगता है, यानि कि अगर विवाह के समय में कोई छीक दे, तो इसका दोस नहीं लगता है, वहीं वाई का इक में स्परसास्पर्स का भी दोस नहीं लगता है, यानि कि अगर छोटे बड़े के पाउ लग जाए तो इस मेश परस परस का भी दोस्त नहीं लगता है तो इन चीजों का अवस्य ध्यान रखें आईए अब मैं आपको नवग्रह रासी परिवर्तन की पूरी जानकारी दे लेता हूँ तो अस्वार परत हम सूरी की बात करते हैं तो सूरी वर्तमान समय में वरिशव रासी में है और 15 जून को मिठून रासी में प्रविश कर जाएंगे इसके बाद जो है मंगल वर्तमान समय में मीन रासी में है और 27 जून को जो है वो मेश रासी में प्रविश कर जाएंगे बुद्ध वर्तमान समय में व्रिशव रासी में है और 2 जुलाई तक व्रिशव रासी में रहेंगे और 2 जुलाई के बाद जो है वो मिथुन रासी में प्रविश कर जाएंगे बात करे गुरु की तो गुरु वर्तमान समय से लेकर अगले साल 22 अपरील 2023 तक जो है मीन रासी में उपस्तित रहेंगे बात करे सुक्र रासी की तो सुक्र वर्तमान समय में मीन रासी में है 23 माई को मेश रासी में प्रविश करेंगे और 18 जुन को व्रिशव रासी में प्रविश करेंगे तो इस तरह से सुक्र का गोचर होगा बात करे राहू की तो वर्तमान समय में राहू मेश रासी में उपस्तित है सनी वर्तमान समय में कुम्ब रासी में उपस्तित है और 12 जुल कुम्ब रासी के जात्कों को साड़े साथी से मुक्ति मिल गई है वहीं कुम्ब रासी के जात्कों पर साड़े साथी का दूसरा चरण प्रारम होगा जबकि मकार रासी के जात्कों पर साड़े साथी का तीसरा चरण प्रारम होगा 12 जुलाई से यह कुल मिलाकर कहें तो तीसर चरव उपर चल रहा है और 29 मार्च 2025 कुन को मक्ति मिल जाएगी साड़ साथी से जबकि कुम रासी के जात्कों को भी लंबा इंतजार करना पर सकता है सुक्र जिस रासी में प्रवेश करते हैं उस रासी के जात्कों के विवार के प्रवल यूग बनते हैं खासकर लड़कों के सुक्र इस्ते सुक और विवार सुक के कारक माने जाते हैं अगर सुक्र मजबूत हो लड़कों के साधी सीग हो जाती है गुरू के मजबूत रहने पे लड़कियों साधी सीग रो जाती है तो सुक्र का गोचर वर्तमान समय में में इसके पस्चाथ में और फिर ब्रिसव रासी में होगा जब कि गुरू मीन रासी में उपस्ची थे हैं तो इन दोनों रासी के जात्तों के तो विवा के प्रवल यूग बन रहे हैं जब मेस रासी में कुचर करेंगे सुक्र तो पचीस दिनों के लिए मेस रासी के जात्तों के सगाई के यूग बनेंगे कि रिष्टे तै होने के रिष्टेदार आ सकते हैं, अजनभी घर पर आ सकता है, फोन कॉल आ सकता है, यानि कि रिष्टे की जो है, बहुत दुरवात हो जाएगी और 25 जिनों में मीनिस रासी के लिए बेहत जुब समय रहने वाला है, खासकर विवास सम्मन को लेकर, बात करें मीन रासी के जात्कों के मीन रासी के जात्कों पर अभी गुरू के चलते जो है, सभी बिगडे काम बन गये हैं, और उनके जो भी फैसले वो ले रहे हैं, उनमें उनको सफ़कता मिनने की पूरी पूरी संभाबना है, इसके संभाबना भी अधिक है, कि मीन रासी के जात्को के लिए तो सोने पे सुहागा जैसा समय है और इस समय में आप परने सुत्र में अवस्ती बंध जाएंगे अगर कुंडी में किसी प्रकार का कोई दोस नहीं है और आपकी आयू विवाही तु गो चुकी है तो मीन रासी के ऐसे जात्कों के बारे मैंने बताया है जिनके विव दाकि यू प्रवल है तो मेंस भृषःव और मीन तीनों के बारे मैंने अपको बताया है शुक्र के रासी परिवर्तन से और मीन रासी के प्रिवर्तन से आ जुलाई तक इसकी जन में आठ जुलाई तक लगन का लिवाही तु यानिकि विवाही 8 ओर तो युद आठ जुला साधी पैह हो सकती है साधी की बात्ची चल सकती है और एक दूसरे से मिलना जुलना यह अक्रभ भी जारी हो सकता है वहीं बात करें कि सूर्य रासी परिवर्तन बर्तमान समय में ब्रसव रासी में है और 15 जून को जो है मिठून रासी में प्रविश कर जाएंगे तो सूरी के एक दूसरे से एसे जातक जिनकी 27 वर से अधीक है और अगर आप ग्रशव रासी के जातक है या मिठून रासी के जातक है तो आपके आठ जुलाई तक योग हैं अलाकि आपकी कुल्ली में सूरी के अलावा किसी अन्य ग्रहों के दृष्टी नहों या आप किसी अन्य ग्रह या दोस्त एक पीडित नहों तो फिर आपकी योग आठ जुलाई तक प्रवल है बात करें मरकरी यानि बुद्ध की तो बुद्ध जो है वर्तमान समय में व्रिसवरासी में है और दो जुलाई तक है सुक्र का गोचर होगा व्रिसवरासी में बुद्ध का भी गोचर व्रिसवरासी में हो चुका है तो इसके चलते जो है वर्तमान समय से लेकर आठ जुलाई तक ब्रिस्व रासी के जात्व गले सुभी सुभ योग हैं बात करें मंगल की तो बरतमान समय में मंगल जो है यानि कि 17 मैशे लेकर सताय जून तक जो है वो मीन रासी में रहेंगे और इसके पस्चाद जो है वो मेस रासी प्रविस कर जाएंगे तो 10-11 दिनों के लिए मेस रासी के जात्व के लव मैरेज की योग बनेंगे यानि कि 8 जुलाई तक आप उस दौरान अपने माता-पिता से बात कर सकते हैं लव मैरेज की चुक जातक जो प्रेव पढ़ संग में है और लब महर्च करना चाते तो अपने माता पिता जो से बात कर अपने प्रेम विवाह की इच्छा जाता सकते हैं और उनको अवसी शफलता मिलेगी तो मंगल से मेश राजी के मीराजी के जात्को के लब महर्च के योग बनेंगे वही बुद्ध से, सुक्र से, गुरु से, इनके रहने से जो है वो अरैन मैरिज की योग बनेंगे, बात करें राहू और संगी की, तो अगर सब्तमेश में राहू स्वामी बन बैठा है, लगन में राहू की दृष्टी है, और अंतर दसा भी राहू की चल रही है, तो ऐसी प्रस्तिती में राहू, यानि की मेश रासी के जातों के योग हैं, इसके अलाबा ऐसे जातक जिनके हैं, सब्तमेश स्वामी राहू है, लगनेश स्वामी राहू या उसकी दृष्टी है, और अंतर दसा चल रहा है, उनकी कुंडली पर राहू केतु की, तो उनके भी विवाह की योग हैं, बात करें सनी की, तो सनी अगर सब्तम भावे दृष्टी बना दे जिस जातक की, और उसकी आई की इस्वर से अधीक है, तो उसके विवाह की योग बन रहे हैं, आठ जुलाई तक, तो मैंने आपको इस वीडियो में उन चार रास्यों के विस्तार सूचना है, तो ले इसके अत्रिकत अगर आप इनको मांते हैं, अपनाते हैं तो रास्यों की विडियो अवस्ह देखिए, तो दोस्तों आपको इह जानकारी कैसे लगी, लाइक, कमेंट, सेयर कर हमें अवस्ह बताएं, अगर आप नेरी चैनल पर पहली बार वजड़ कर रह कि मातारानी खिर्पास से आपके चेहरे पर हमेशा मुस्कान बनी रहें आप सो परिवार स्वस्प एबंग सुखी रहें आप सभी के प्यार अश्मेक लिए आप सब कुढ़दय से धन्यवाद करता हूं आप लोग इसी तरह मान साथ जूले रहें इन्हीं सुख कामनाओं के स